एक तरफ पाकिस्तान से चार बच्चों के साथ भारत आई seema के इश्क को लेकर सवाल खड़े किए जा रहे हैं, तो वहीं भारत से अपने प्यार Nasrullah के लिए पाकिस्तान गई अंजू भी सवालों से घिरती जा रही है। पहले anju nasrullah से रिश्ते की बात को लेकर इनकार करती रही, लेकिन जब सच सामने आया तो अंजू के परिवार समेत सभी लोगों के होश उड़ गए। बाकायदा इस्लाम कबूल कर अंजू ने फातिमा बन Nasrullah को अपना दूसरा शौहर बना लिया। निकाह तो निकाह, अंजू के दावत वलीमा की भी तस्वीरें सामने आई। इधर अंजू के पहले पति अरविंद का कहना है कि बच्चे मां को याद कर रो रहे हैं,
बच्चे भी रो रहे होंगे।
बच्चे भी रोते हैं। एक हमारा छोटा बच्चा खाना नहीं खा रहा, मम्मी को याद कर रहा है।
क्या बच्चों के दबाव में आप झुक सकते हैं?
मैं बच्चों के लिए तो तैयार हूँ। हमारी बेटी से बात होती है, कोई दिक्कत
मतलब अगर आपकी बेटी ने कहा कि मम्मी को पापा एक्सेप्ट कर लीजिए फिर से, तो आप?
नहीं। बेटी कहेगी नहीं, मेरे को विश्वास है।
लेकिन बच्चों को अकेला छोड़ पाकिस्तान में अंजू मौज लूट रही है। पहले Nasrullah के हाथ में हाथ डाले पाकिस्तान की वादियों में घूमते हुए अंजू की वीडियो सामने आई, फिर Nasrullah के साथ बुरके में जाती दिखी। उसके बाद Nasrullah और उसके दोस्तों के साथ अंजू बिरयानी का लुत्फ लेते दिखी। अंजू को पाकिस्तान सरकार और I S I का खुला समर्थन मिलता दिख रहा है। अंजू पर शक की सुई और पक्की होती जा रही है। भारत की खुफिया एजेंसियों को शक है कि अंजू के तार I S I से तो नहीं जुड़े। पति अरविंद से बातचीत में अंजू किसी डॉक्यूमेंट की बात करते सुनी गई, जिसके बाद जांच एजेंसियों का अंजू पर शक और बढ़ गया है।
जब से अंजू ने ये कह दिया है कि कुछ डॉक्यूमेंट्स आपके घर में ऐसे हैं जो जिसको जांच टीम को नहीं देना है, तब से और ज्यादा माहौल खराब।
अब मेरे को पता भी नहीं है ना कि कहाँ रखा है डॉक्यूमेंट्स।
हम्म।
हाँ, ये भी नहीं पता ना।
अच्छा, नॉर्मल डॉक्यूमेंट्स हम सबके पास या तो नौकरी के कागजात होते हैं या पढ़ाई के कागजात होते हैं, बैंक के कुछ पेपर्स होते हैं, घर के पेपर्स होते हैं, यही होता है।
यही होता है।
इसमें तो कुछ छुपाने वाली बात नहीं होती है, तो कौन से पेपर की बात हो रही है?
हम्म। अब ये पता नहीं, बताई नहीं है ना कौन से पेपर की बात, ये नहीं बताई मेरे को। बस ये अब पता नहीं क्या डाउट है, कहाँ रखी है वो भी नहीं पता।
आपको क्या डाउट हो रहा है? नहीं, कुछ कुछ आप शक कर पा रहे हैं कि वो किस डॉक्यूमेंट, किस कागजात की बात हो रही है?
वही तो मेरे को शक हो रहा है कि किस डॉक्यूमेंट्स की बात कर रही है वो। वही तो मैं सोच रहा हूँ उसी को।
अंजू की कहानी में आए इस मोड़ ने भारत में उसके पति और बच्चों दोनों को निराश कर दिया है। अंजू की दावत वाली वीडियो को लेकर भी कई सवाल खड़े हो रहे हैं। क्या ये दावत अंजू को फातिमा बनाने की खुशी में दी जा रही है? क्या ये दावत अंजू और Nasrullah के निकाह के बाद की दावत यानी दावत वलीमा है? अंजू के अलावा कोई दूसरी महिला वहां मौजूद क्यों नहीं है? क्या ये पख्तून रिवाज के खिलाफ नहीं है? वहीं अंजू को पाकिस्तान की ओर से अचानक वीज़ा मिलना भी अपने आप में बड़ा सवाल है, क्योंकि अंजू एक साल से पाकिस्तानी वीज़ा के लिए कोशिश कर रही थी। दो हज़ार बाईस से ही वो लगातार वीज़ा ऑफिस के चक्कर लगा रही थी, लेकिन जैसे ही seema haider सुर्खियों में आई, वैसे ही अंजू को भी पाकिस्तान का वीज़ा मिल गया। कहीं इसके पीछे पाकिस्तान की काली साजिश तो नहीं है?